अगर आपके पास भी इस तरह के कोई शॉपिंग बैग्स पड़े हैं तो आप उनका इस्तेमाल करके अपने घर को डेकोरेट करने के लिए एक बहुत ही अच्छा आइटम बना सकते हैं। तो इस तरह का मैंने एक कैरी बैग लिया है और इसमें से मैं इस तरह की स्ट्रिप्स कट कर रही हूँ। ये देखिए, क्वार्टर इंच की मैं स्ट्रिप्स कट कर लेती हूँ इसमें से। तो इस तरह से हमने स्ट्रिप्स को कट करना है और इनको हम रख देंगे एक साइड में। आपके पास वाइट कलर की जो कैरी बैग होता है वो है तो आप उसको भी ले सकते हैं और इसी तरह से आपने स्ट्रिप्स कट करनी है इसमें से। ये देखिए, स्ट्रिप्स कट करके रख दिए एक साइड में। उसके बाद मैंने एक कार्डबोर्ड लिया है और उसके ऊपर मैंने एक प्लेट रखी है मीडियम साइज़ की और इस तरह से मैंने प्लेट को ड्रॉ कर लिया था और एक सर्कल बना लिया था और सर्कल के अंदर हमने एक और सर्कल बनाना है इस तरह से। ये देखिए, दोनों सर्कल्स के बीच में दो इंच का गैप है और इसके बाद पहले हमने बाहर का जो सर्कल कट किया, ड्रॉ किया है उसको कट कर लिया है और इसके बाद हम कटर की हेल्प से अंदर का जो सर्कल है उसके ऊपर ऊपर कटर चलाएंगे और उसे कट करके सेपरेट कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से कट करके इसको हमने निकाल लिया है और ये हमारा सर्कल तैयार है। इसके ऊपर मैंने ये रिबन लपेट दिया है, कोई ऊन ले सकते हैं आप इसके ऊपर लपेटने के लिए। मैंने रिबन से इसे कवर कर लिया है और एक छोटा सा पीस लिया है रिबन का, इसका इस तरह से लूप बना करके चिपकाना है और इसे हमने सर्कल के पीछे की तरफ में लगाना है जिससे हम इसे हैंग कर पाएंगे। ये देखिए, इस तरह से इसे ग्लू से चिपका दें और इसके बाद आप कोई भी आर्टिफिशियल फ्लावर्स ले सकते हैं जो कि आपके पास waste पड़े हों और इस तरह से हमने हल्का सा कट लगाया है नीचे की तरफ और इसके ऊपर ग्लू लगाया है और सबसे पहले फ्लावर हमने सेंटर में चिपकाया है जहाँ पर हमने एक पीस लगाया था लूप बना करके टांगने के लिए, वहाँ पर लगाना है पहले। ये देखिए, इस तरह से ग्लू लगाते जाइए और हम इस तरह से फ्लावर्स को चिपका रहे हैं। मैंने यहाँ पर कलर कॉम्बिनेशन का ध्यान रखा है। ये देखिए, अगर आप कलर कॉम्बिनेशन का ध्यान रखेंगे तो आपका प्रोडक्ट बहुत अच्छा बनेगा। ये मैंने फाइव फ्लावर्स लगा दिए यहाँ पर और इसके बाद हमने जो स्ट्रिप्स कट की थी उनको इस तरीके से लगाना है। पहले सेंटर में स्ट्रिप लगा लें और उसके बाद साइडों में स्ट्रिप्स लगानी है। तो ये देखिए, कटिंग भी करनी है इसकी। तो ये सब एक साइज की स्ट्रिप्स हैं। ये देखिए, ये हल्का सा एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसको कट कर दिया है और इस तरह से हमने लगाना है इसको सर्कल के नीचे। ये देखिए, थ्री स्ट्रिप्स लगा दी है पहले मैंने यहाँ पर, बिल्कुल सेंटर में लगानी है इनको।
और इसके बाद हमने जो रिबन लपेटा था उसी रिबन को हमने लिया है और इसके बराबर नाप लिया है और उसे कट कर लिया है और इसी के नाप से बाकी के पीसेस भी कट कर लिए हैं। तो इस तरह के चार पांच पीसेस आपको और चाहिए। जो येलो कलर की स्ट्रिप्स हमने लगाई हैं शॉपिंग बैग की, उसी के नाप से ये स्ट्रिप्स कट कर ली हैं और इनको भी हमने इसी तरीके से बांधना है। तो बहुत आसान है इस तरह से बांधना, एक लूप बनाना है और उसके अंदर से बाकी रिबन के पीस को निकालना है। ये देखिए इस तरह से। तो ये दो तरह के स्टेप्स हम इसमें यूज कर रहे हैं। और इसके अलावा हमने साइडों में और दो तीन स्ट्रिप्स लगानी है येलो कलर में। और ये देखिए लास्ट में मैं फिर से ग्रीन कलर की स्ट्रिप्स को बांध रही हूँ इसके साथ में। तो इस तरह से बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन बना है येलो का और ग्रीन का। और फ्लावर्स भी हमने येलो कलर के यूज किए हैं। तो ये बहुत ही अच्छा पीस बनकर तैयार हुआ है। एक साइड में और लगा देते हैं रिबन को। और इस तरह से हमारी वॉल हैंगिंग बनकर तैयार हो गई है। ज़्यादा कुछ नहीं करना है इसमें। और इस तरह से आप इसे हैंग कर सकते हैं। ये देखिए वॉल पर हैंग करके मैं दिखा देती हूँ आपको। ये बहुत ही सुंदर पीस बनकर तैयार हुआ है। तो इस तरह की वॉल हैंगिंग्स आप तैयार कर सकते हैं शॉपिंग बैग का इस्तेमाल करके। बहुत ही आसानी से आप इसे तैयार कर सकते हैं और अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको शॉपिंग बैग की मदद से एक वॉल हैंगिंग बनाने का तरीका बताया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ आप इसे ट्विटर पर, व्हाट्सएप पर शेयर भी कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.